हेलो दोस्तों, मैं हूँ साधना Sadhna ki rasoi veg में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गाजर की ऐसी मिठाई जो आपने आज से पहले ना बनाई होगी ना ही खाई होगी, जिसका नाम है कैरट स्नोडिलाइट। यह बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। बनाना बहुत ही आसान है। सर्दियों में तो गाजर खूब आती है, तो इस मिठाई को ट्राई करना तो बनता है। उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। इसे खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसके अंदर जो आपको जेली मिठाई, gajar ka halwa, नारियल सभी का टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए, हमने लिया है आधा किलो गाजर यानी 500 ग्राम गाजर। इसको हम छील कर धुलकर इस तरीके से काट लेंगे। ना हमें पीसेस को ज़्यादा मोटा रखना है, ना बहुत ही ज़्यादा पतला रखना है। अब हम गैस पर रखेंगे एक पैन, उसमें सारी गाजर को डाल लेंगे। हमें इसमें इतना पानी डालना है जितना कि गाजर आसानी से डूब जाए। बहुत ज़्यादा हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। ये देखिए, हमने एक ग्लास पानी डाला है बड़े ग्लास से। हमारी गाजर आसानी से डूब गई है पानी में। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाते।
तो मीडियम फ्लेम पर दोस्तों हम अपनी गाजर को अच्छे से पका लेंगे। देखिए पाँच से छः मिनट के बाद हम ढक्कन उठाएँगे, देखेंगे कि हमारी गाजर थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। हमें दोस्तों इसे बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना ही पकाना है कि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए दबाने पर ये टूटने लगी, यानी अच्छे से जैसे हमें चाहिए वैसे पक चुकी है। अब बाउल पर रखेंगे हम एक स्टेनर और इसमें गाजर को डालकर हम अच्छे से छान लेंगे ताकि इसका जो पानी है वो अलग हो जाए। ये देखिए स्टेनर इस प्रकार से रखेंगे, पानी आसानी से निकल जाएगा। और गाजर को भी हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है क्योंकि इसे ठंडा होने के बाद ही हमें पीसना है। ये देखिए इतना पानी निकला है इसमें। इस पानी का भी हम इस्तेमाल करेंगे, फेंकेंगे बिल्कुल नहीं। तो दोनों चीज़ों को हम ठंडा होने देते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने गाजर से पानी को निकाल दिया था और गाजर को अच्छे से ठंडा कर लिया है। ये देखिए हमने लिया है ग्राइंडिंग जार। अब जार में हम डाल लेंगे जो हमने गाजर ठंडी करके रखी हुई थी। अब इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। बिल्कुल हमें बढ़िया सा इसका पेस्ट बनाना है, स्मूथ सा। तो चलिए हम इसका एकदम स्मूथ सा पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए हमने बाउल में बचा हुआ जो पानी लिया था गाजर का, अब इसमें इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें हम डालेंगे तीन बड़ा चम्मच अरारोट पाउडर, यानी अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर पाउडर हो तो आप उसे भी डाल सकते हैं। तीन बड़ा चम्मच डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे।
दोस्तों, इस घोल को हमें गर्म पानी में बिल्कुल नहीं बनाना है, ठंडे पानी में बनाना है। अगर आप गर्म पानी में बनाते हैं तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं। देखिए, हमारा घोल बनकर बिल्कुल रेडी है और ये देखिए, हमने पेस्ट भी पीस कर तैयार कर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके का हमें चाहिए। बहुत ही बढ़िया पेस्ट बनकर तैयार हुआ है, स्मूथ सा। अगर आपको लग रहा हो कि बीच बीच में गाजर बची हुई है तो आप एक बार, दो बार फिर से चला लीजिए। ये देखिए, हमने लिया है एक पैन। अब जो हमने पेस्ट बनाया है, सारे पेस्ट को डाल लेंगे हम पैन में। और हमने लिया है आधा कटोरी चीनी। चीनी को हमने ग्राइंडर में डालकर पीस लिया है। आप बूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास हो तो। दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। ये सारे काम हमें नीचे ही करने हैं, गैस पर चढ़ाकर नहीं करना है। देखिए इसमें हम डाल देंगे जो है गरी का बुरादा, यानी नारियल का बुरादा जो हमने रखा हुआ था, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसे डालने से आपकी मिठाई में बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। आपको पसंद हो तो आप डालिए, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए जो हमने घोल अरारोट का बनाकर तैयार किया था, अब इसको भी हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। एक साथ बिल्कुल ना डालें थोड़ा थोड़ा डालें और मिक्स करते जाएँ। देखिए इस तरीके से। दोस्तों, हमें थोड़ा थोड़ा डालना है और मिक्स करते जाना है ताकि इसमें लम्स नहीं बने, गोलियाँ नहीं बने, वरना हमारी मिठाई में एक बढ़िया सा टेस्ट नहीं आएगा जो हमें चाहिए। तो देखिए दोस्तों, हमने सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। तो अब हम पैन को रख देंगे गैस पर और फ्लेम को कर देंगे लो। हमें मीडियम या हाई फ्लेम पर इसे बिल्कुल नहीं पकाना है, वरना हमारी मिठाई जल सकती है। अब इसे हम चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि इसका कलर भी चेंज होने लगा है और ये जेली की रूप में बदलने लगा है। ये देखिए, तो इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएँगे, हमें छोड़ना नहीं है वरना इसमें लम्स बन सकते हैं। तो दोस्तों, अब इसमें हम डाल देंगे दो कुटी हुई इलायची। इससे हमारी मिठाई में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, तो आप ज़रूर डालिएगा। अब हमें उसे लगातार चलाते हुए गाढ़ा कर लेना है जब तक कि ये पैन नहीं छोड़ने लगता और जेली के रूप में बदल नहीं जाता। लगातार चलाते हुए देखेंगे दोस्तों, आप देखिए हम स्पैचुला से करेंगे तो ये पैन छोड़ रहा है, यानी हमारा मिक्स बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। देखिए प्लेट को हमने पहले ही ग्रीस करके रखा हुआ था, तो सारे मिक्स को हम इसमें निकाल लेते हैं। घी से अगर आप ग्रीस कर देंगे तो आपकी मिठाई को निकलने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, आसानी से निकल जाएगी। तो देखिए स्पैचुला से हम इस तरीके से इसे इक्वली फैला देते हैं।
ये देखिए, फैलाने के बाद हम इसे इस तरीके से डैब डैब कर देंगे ताकि ये इक्वली अच्छे से फैल जाए। तो देखिए दोस्तों, हमने सारे मिक्स को अच्छे से फैला दिया है। अब इसे हम फ्रिज से बाहर ही आधा से एक घंटे के लिए ठंडा होने देते हैं। अब इसमें हम चाकू की मदद से निशान लगा देंगे ताकि हमारी मिठाई को निकलने में आसानी हो, निकल जाए आसानी से। ये देखिए, इस तरीके से हम इसमें कट लगा देंगे। आप अपने मन चाहे पीसेस में इसे कट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे कटोरी में भी जमा सकते हैं। आप जैसे चाहें वैसे आप कर सकते हैं। ये देखिए, हमने निशान लगा दिया है इसमें ताकि हमारी मिठाई निकल जाए। इसे हमने आठ से दस घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था ताकि हमारी मिठाई अच्छे से सेट हो जाए। देखिए, सेट होने के बाद हमने इसे निकाल लिया है प्लेट में। देखिए, देखने में कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल जेली जैसी। बहुत ही अच्छी लगती है दोस्तों खाने में, तो ट्राई करना तो बनता है। बहुत ही झटपट बनकर तैयार भी हो जाती है। तो अब इसे हम नारियल के बुरादे से लपेट लेंगे। इससे हमारी मिठाई में देखने में भी अच्छी लगेगी, साथ ही टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा दोस्तों। तो सारी मिठाई को हम नारियल के बुरादे में लपेट लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारी कैरट स्नोडिलाइट मिठाई बनकर बिल्कुल रेडी है। नारियल का बुरादा लगने के बाद ये कितनी प्यारी और सुंदर लग रही है। जितनी देखने में सुंदर लग रही है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगती है। दोस्तों, गाजर में विटामिन ए पाया जाता है, जो हमारी आंखों के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर बच्चे ऐसे गाजर नहीं खाते हैं तो आप गाजर की ऐसे जेली स्टाइल उनको मिठाई बनाकर दीजिए, वो ज़रूर खाएंगे। यह हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी भी हैं, तो बच्चों को भी बहुत ही पसंद आने वाली है। तो देखिए, हम इस तरीके से इसे पिस्ता से गार्निश कर देंगे। अब तो ये देखने में और भी प्यारी लग रही है, सुंदर लग रही है। तो ट्राई करना तो बनता ही है दोस्तों। किसने देखने के बाद इस मिठाई को ट्राई किया, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हमारा ये छोटा सा प्रयास आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।